नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट आशु, और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं WhatsApp के एक नए फीचर के बारे में कि आप किसी को भी भेजा हुआ मैसेज कैसे डिलीट कर सकते हैं। और उसके ऊपर मैं ऐड ऑन लेके आया हूं कि अगर किसी ने कोई मैसेज डिलीट कर दिया है तो आप उसको कैसे पढ़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, अपने फ़ोन से एक मैसेज टाइप करके आपको सेंड करके दिखाऊंगा। ये मैंने मैसेज सेंड कर दिया, ये मेरा यहाँ पे मैसेज आ गया है। अभी मैं इस मैसेज को recall कर देता हूँ, डिलीट और Delete for Everyone. यहाँ पे this message was deleted लिखा हुआ आ गया। अभी ये मैसेज मेरे को पढ़ने के लिए मेरे को मैसेज पढ़ना है कि ये क्या मैसेज था। इसके लिए मेरे को क्या करना है, एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। वो एप्लीकेशन का नाम है नोटिफिकेशन हिस्ट्री लॉग। इसको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं आप। मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल किया हुआ है तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। इस टाइप से ये खुल जाता है। इसके अंदर सेटिंग में जाके आपको नोटिफिकेशन एक्सेस इसको अनेबल करना पड़ेगा। तो अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैसेज सेंड करूँगा और आपको शो करूँगा कि मैसेज कैसे आता है और उसको कैसे चेक करते हैं। ये मैंने गुरु मेंबर लिख दिया, अभी मैंने ये सेंड कर दिया, ये यहाँ पे गुरु मेंबर लिखा हुआ आ गया। अभी मैं इस मैसेज को डिलीट कर देता हूँ। आपको ऐप में जाना है, नोटिफिकेशन हिस्ट्री लॉग में एडवांस हिस्ट्री में जाना है। अभी आप देख सकते हैं मैंने इधर से मैसेज टाइप किया, ये मैसेज मेरा यहाँ पे आ गया है। अभी मैं यहाँ से ये मैसेज अपने डिलीट कर देता हूँ। अभी मैंने ये मैसेज डिलीट कर दिया, यहाँ पे the message has been deleted भी लिखा हुआ आ गया, लेकिन तब भी मेरे को वो 11:19 पे मेरे को क्या मैसेज भेजा गया था वो दिखा रहा है। अगर मैं यहाँ से कोई बड़ा मैसेज भी भेजता हूँ, सपोज करो मैं बहुत सारा मैसेज टाइप करता हूँ यहाँ से कुछ भी, तो भी ये ऐप इस मैसेज को शो करेगा, भले ही वो डिलीट हो जाए। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, तब भी यहाँ पे ये मैसेज रह गया और the message was deleted लिखा हुआ आ रहा है। तो आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you so much. अगले वीडियो में मिलते हैं। Bye bye.